badaun में स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही ने एक बार फिर मानवता को शर्मसार कर दिया है। मामला जिला महिला अस्पताल का है। यहाँ एक महिला को जिला अस्पताल लाने के लिए एंबुलेंस नहीं मिली तो पति खुद ही स्ट्रेचर लेकर पत्नी को महिला अस्पताल से जिला अस्पताल लेकर आया। आपको बता दें कि उझानी कोतवाली के बनगवा निवासी विपिन की पत्नी ने एक बेटी को जन्म दिया था। इसके बाद उसकी हालत बिगड़ी तो पति अपनी पत्नी को लेकर जिला महिला अस्पताल पहुंचा, जहां उसे भर्ती करने से मना करते हुए कर्मचारियों ने रवाना कर दिया। जब विपिन ने एंबुलेंस की मांग की तो लापरवाह कर्मचारियों ने कहा कि एंबुलेंस नहीं मिलेगी, वो अपनी पत्नी को ऑटो से लेकर जाए। इसके बाद बेबस पति स्ट्रेचर से ही महिला को लेकर सड़कों पर घूमता रहा और स्ट्रेचर से ही अपनी पत्नी को लेकर जिला अस्पताल पहुंचा, जहां उसे भर्ती कर इलाज शुरू किया गया।
एंबुलेंस नहीं मिल रही है। बोले ऐसे टेंपू से ले जाओ।
क्या कहा उन्होंने? अच्छा हुआ क्या है इन्हें?
इन्हें बच्ची हुई है।
देखो।
उजियानी से रेफर किया गया है यहाँ badaun के लिए। उन्होंने मना कर दिया।
वहीं मामले में जब प्रभारी सीएमओ से बात की गई तो उन्होंने बताया कि मामला उनके संज्ञान में नहीं है। मामले की जांच के बाद जो भी कर्मचारी दोषी पाया जाएगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
के माध्यम से संज्ञान में आया है और खाता है उसको जो उसकी गलती होगी उसको दंडित किया जाएगा, इसकी जांच करवाते हैं।
सरकार के तमाम दावों और वादों के बाद भी लापरवाह कर्मचारी सुधरने का नाम नहीं ले रहा है। इसी जिला महिला अस्पताल में बने एसएनसीयू वार्ड में जून से 15 अगस्त के बीच 32 बच्चों की मौत भी हो चुकी है, लेकिन इसके बाद भी लापरवाह कर्मचारियों पर स्वास्थ्य विभाग ने कोई कार्रवाई नहीं की, जिससे कर्मचारी लगातार लापरवाही कर रहे हैं। Punjab Kesari टीवी के लिए badaun से राहुल सक्सेना की रिपोर्ट।